ही गाईज असलम वालेकों वेलकम बाप पिने चैनल फड़ी पुर्थी ब्लोक्स आज के माले यसी है दाई वड़ा आप देख सक्यों यह मैंने उड़त दाल ली है और यह मूंकी दाल हाफाफ कपली है मैंने इसे मैंने राद बार भीगों के रखा था और देख सुबा हो मिक्सी में आप पेबल स्कून नमक आप करोगे तो यह मैंने पीछ किया है आप एक सकते हो आप चाहे तो दर्दरा भी रख सकते हो मैंने भी दर्दरा ही रखा है तो यह देडी है यह दो डुट रही है कर शो हाली है और इसे एम अच्छे स हे दर ज़ने हैं मिक्सी में नहीं पीछना ने तो पानी खानी हो जाएगा इसे हम चम्मत सच्छी से गोट लेंगे दोनों जाई को दालके और इसमें मैंने आदा कटोरी शक्कर लिया है आप चेक कर सकते हो देखेगा यह गरम हो चुका है अभी हम तर लेंगे बड़े को बहुत ही सिंपल और इसी अच्छी कि आप भी शरूर करना है यह देखियेगा माशाला ज़जल करियेगा और कमेंट करके बताना दए वाला किस किस को फसन देखेगा और आपको अगर वीडी अच्छी लगी हो तो सब्सक्राइब कर देना राइक कर देना श्यार कर देना है देना अपनी दोस्ते के साथ और बेल आइकन दबाने ना बूलना ताकि मैं कोई भी न्यू वीडियो डालू कर आपके आपके आजाए इसे हम हलका सा वाइटी रखेंगे और यह मैंने दई पेट लिया अच्छे से इसमें लंज ना रहें अच्छे से गोट लिया है देख सकता है अब हम एक तपेली में थंडा पानी लेंगे और इसमें यह बज्या हो चुका है वडा मेंदू वड़े का वड़ा और सॉरी दई वड़ा का वड़ा हो चुका है और इसे नीच और के हम डाल देंगे अब इसे हम अच्छे से इसका पानी निकाल लेंगे करका देन दाल देंगे इसे तरह सब वड़े को तक कर लेंगे पानी अच्छे से निचोर के ताके कड़क नहां रहे और अच्छे से एकडम स्पॉंजी और सॉफ सॉफ्ट वड़े लगे और आप ज़रूर बनाना और अपने घर पे सब को खिलाना बहुत कोई भी महमान आए तो आप ये बना सकते हो ये देखेगा ये रेडी है इसमें हम रेड चिली पावडर होडा सी आड़ कर लेंगे उपर आप जिए बावडर में अट किया है और ये मीठा बानी मैंने स्टॉक में रखा कर बना कर आपको मीठा बानी की रैसे भी जल्दी शेयर करूंगी इंशाला तो गाई देखेंगा ये बनके अमार्ट दाइवडा रड़ी है तो इसे हम फ्रीज में रख देंगे अच्छी लगी हो तो लाइक कर ना लापीस और सब्सक्राइब मैं ट्रैनल टेस्टी ट्यून